ऐसा देखा गया है कि हमारे भोजन में कुछ कार्बनिक यौगिक जो हैं, वो बहुत सूक्ष्म मात्रा में होते हैं। पर यदि हम उन्हें नहीं लें तो हमें बहुत सारे रोग हो सकते हैं। ये कार्बनिक यौगिक जो होते हैं, ये हमारे पूरे संपूर्ण विकास के लिए हम कह सकते हैं, शारीरिक विकास के लिए, चय उपचय अभिक्रियाओं के लिए और हमारे मानसिक विकास के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। इन्हें हम विटामिन कहते हैं। अब देखिए, सारे विटामिन हमारे शरीर में नहीं बनते। बहुत कुछ विटामिन ही हमारे आहार नाल की बैक्टीरिया बना सकते हैं। बाकी सभी विटामिन्स के लिए हमें पौधों पर निर्भर होना पड़ता है और उसे हम अपने भोजन में एक संतुलित भोजन के रूप में हमेशा ऐड करते हैं। तो ये विटामिन जो कम मात्रा में है, यदि हम इन्हें ग्रहण नहीं करते तो हमें उससे संबंधित बहुत सारे रोग हो जाते हैं। प्रारंभिक समय में इन्हें वाइटल एमीन कहा गया, क्योंकि उस समय जितने विटामिन ज्ञात थे उन सब में एमीन क्रियात्मक समूह होता था। पर जैसे जैसे आगे खोज होती गई तो पता चला कि सभी में एमीन ग्रुप नहीं होता। अब इन्हें केवल विटामिन कहा जाता है। इनका नामकरण अंग्रेजी की वर्णमाला से लिया गया है। Vitamin A, B, vitamin C, D, इस प्रकार इनका नामकरण किया गया है। तो आइए समझें विटामिन को हम किस प्रकार वर्गीकृत करते हैं। इन विटामिन्स को इनकी विलेयता के आधार पर दो भागों में बांटा गया है, वसा में विलेय विटामिन और जल में विलेय विटामिन। तो वसा में विलेय विटामिन है विटामिन ए, डी, ई और के, जबकि जल में विलेय विटामिन बी और सी हैं। तो जब कभी हमारे शरीर में पाचन की क्रिया होती जाती है तो पाचन की क्रिया के साथ-साथ जो जल में विलेय विटामिन्स हैं बी और सी, ये मूत्र के द्वारा शरीर से क्या हो जाते हैं, बाहर हो जाते हैं। तो हमें लगातार विटामिन बी और सी को लेना ही रहता है, इन्हें हमारे भोजन में रोज लेना होता है। हालांकि बाकी विटामिन भी हमारे शरीर में संतुलित मात्रा में होने चाहिए। इनकी मात्रा शरीर में कम होने से हमें विभिन्न रोग होते हैं। आइए समझें इनकी कमी से हमें कौन से रोग होते हैं, इनके स्रोत क्या हैं। चलिए आइए समझते हैं।
आइए कुछ महत्वपूर्ण विटामिन के लक्षण, स्रोत तथा उनकी कमी से होने वाले रोगों के बारे में जानकारी लेते हैं। विटामिन का नाम, विलेयता और उपयोगिता, स्रोत, बीमारियाँ। Vitamin A, retinol, C twenty H thirty O. ये तेल या वसा में घुलनशील है, जल में आविले, दृष्टि रोग प्रतिरोधक क्षमता और वृद्धि को बढ़ाता है। दूध, मक्खन, अंडा, मछली के लीवर का तेल, गाजर, हरी सब्जियां और दाल। रतौंधी, कॉर्निया का कठोर होना। Vitamin B one, thiamine, C twelve H seventeen N four O S. जल में विल जल में विलेयशील, स्नायु तंत्र के स्वास्थ्य क्रिया के लिए, स्नायु तंत्र के स्वस्थ क्रिया के लिए दाल, अनाज, ईस्ट, अंडा, दूध, हरी सब्जियां। बेरी बेरी रोग, भूख कम लगना, वृद्धि में कमी, लकवा। Vitamin B two, riboflavin, C seventeen H twenty N four O six. जल में विलेयशील, शारीरिक विकास के लिए दूध, ईस्ट, हरी सब्जियां, मांस, मछली, अंडा।
त्वचा, जीभ व ओठों का फटना, असमय बुढ़ापा। Vitamin B six, pyridoxine, C eight H eleven O three N, जल में घुलनशील, अमीनो अम्ल का उपापचय, अनाज, चोकर सहित, दलहन, अंडा, रक्त अल्पता, सामान्य कमजोरी, घबराहट। Vitamin B twelve, cyanocobalamin, C sixty three H eighty eight C O fourteen N fourteen O fourteen P, जल में विलयशील रक्त निर्माण, दूध, अंडा, लीवर, किडनी, रक्त अल्पता, मुंह एवं जीभ में जलन। विटामिन सी, एस्कॉर्बिक अम्ल, C six H eight O six, जल में विलयशील, अस्थि तथा दांतों के लिए और घाव भरने के लिए। खट्टे फल, संतरा, नींबू, आंवला, हरी सब्जियों, टमाटर, स्कर्वी रोग, मसूड़ों से रक्तस्राव, दंत क्षय। Vitamin D, calciferol, C twenty eight H forty four O, वसा तथा जल में विलयशील, सुदृढ़ अस्थि, कैल्शियम का उपापचय। कॉड लिवर ऑयल, सूर्य प्रकाश, अंडे, दूध, मक्खन। रिकेट्स, बच्चों में अस्थि विकृति, दंत रोग, ऑस्टोमलेशिया।
Vitamin E, tocopherol C twenty nine H fifty O two वसा तथा जल में विलयशील, ताप में स्थायी तथा ऑक्सीकरण, प्रजनन क्षमता में वृद्धि। अंडा, दूध, मछली, अंकुरित अनाज, जनन क्षमता की कमी, पेशियों में शिथिलन। Vitamin K, phylloquinone C thirty one H forty six O two तेल तथा वसा में घुलनशील, प्रकाश एवं क्षार के प्रति अति सुग्राहिता, रक्त का थक्का बनाने में हरे पत्तेदार सब्जियां, अल्फा अल्फा, खून के जमने में देरी, ब्रेन हेमरेज। हार्मोन्स, ये हार्मोन्स हमारे शरीर में अंतःस्रावी ग्रंथियों में बनते हैं और वहाँ से रक्त इनको अलग-अलग कोशिकाओं और ऊतकों तक लेकर जाता है जहाँ पे ये कार्य करते हैं। तो हमारे शरीर में कौन-कौन सी अंतःस्रावित ग्रंथियां हैं, जैसे पीयूष ग्रंथि है, अग्नाशय है, इस प्रकार बहुत सारी अंतःस्रावित ग्रंथियां हैं। तो वहाँ से कोशिकाओं तक ये कार्बनिक यौगिक जाते हैं। इन्हें हम रासायनिक दूत भी कह सकते हैं। हार्मोन्स की खासियत ये है कि ये जहाँ उत्पन्न होते वहाँ कार्य नहीं करते, ये रक्त द्वारा दूसरी जगह जाकर ऊतकों तक जाकर कार्य करते हैं और जैसे इनका कार्य खत्म हो जाता है ये नष्ट हो जाते हैं, हमारे शरीर में नहीं रहते, ये उत्सर्जी पदार्थ के साथ शरीर से बाहर निकाल दिए जाते हैं। इनकी बहुत कम मात्रा शरीर में जरूरी होती है। इनकी अधिकता से भी हमें रोग होते हैं और इनकी कमी से भी हमें रोग हो जाते हैं। आइए इनका वर्गीकरण देखें। इनका वर्गीकरण देखें। हार्मोन्स को हम तीन भागों में बांट सकते हैं, स्टेरॉइड हार्मोन्स, पॉलीपेप्टाइड हार्मोन्स और एमीन हार्मोन्स। स्टेरॉइड हार्मोन्स को देखें तो इसमें तीन साइक्लोहेक्सेन का चक्र है और एक साइक्लोपेंटेन का चक्र है। कुल चार चक्रीय संरचना होती है। इनके उदाहरण हैं टेस्टोस्टेरोन और एस्ट्रोजन्स। आइए दूसरे प्रकार के हार्मोन्स को समझते हैं। दूसरा है पॉलीपेप्टाइड हार्मोन्स। ये प्रोटीन हार्मोन्स भी कहे जाते हैं। इनमें पॉलीपेप्टाइड की श्रृंखला होती है। इनके उदाहरण हैं ऑक्सीटोसिन और वैसोप्रेसिन। तीसरा देखें एमीन हार्मोन्स। ये जल में घुलनशील हार्मोन्स हैं। इनका उदाहरण है थायरोक्सिन। इस प्रकार ये हार्मोन्स जितनी भी जैव क्रियाएं हमारे शरीर में होती हैं उसको नियंत्रित करते हैं। आइए समझें हार्मोन्स का हमारे शरीर पर क्या प्रभाव पड़ता है। पहला कि ये शरीर की मानसिक दशा को परिवर्तित करता है। दूसरा, उपापचय को ये नियंत्रित करता है। तीसरा, प्रतिरक्षा प्रणाली को या तो बहुत ज़्यादा सक्रिय भी कर सकता है और रोक भी सकता है। चौथा, अन्य हार्मोन्स को उत्सर्जन के लिए ये नियंत्रित करता है। पांचवा, शरीर की वृद्धि का रुक जाना या अचानक बढ़ जाना। छठवां, रोगों से लड़ने के लिए तैयार करना। आइए समझें तालिका के द्वारा कि ये हार्मोन्स किन-किन अंतःस्रावी ग्रंथियों द्वारा उत्पन्न होते हैं, इनका क्या-क्या कार्य है। चलिए आइए समझें इस तालिका के द्वारा।
कुछ हार्मोन्स के नाम, सूत्र तथा उनके कार्य। क्रमांक, हार्मोन्स का नाम, स्रावित करने वाले अंग, कार्य। पहला, स्टेरॉयड हार्मोन्स। पहला, टेस्टोस्टेरोन, एंड्रोजन। वृषण, बाह्य संधि के दौरान नर सेक्स अंगों के विकास तथा सामान्य कार्यों पर नियंत्रण रखना। पुरुष लक्षणों के लिए उत्तरदायी, भारी आवाज़, चेहरे पर बाल, सामान्य शारीरिक बनावट। दूसरा, एस्ट्रोजन, एस्ट्रोन, एस्ट्रेडाइऑल, एस्ट्रियोल।
अंडकोश, डिंब ग्रंथि। मादा सेक्स अंगों के विकास तथा सामान्य कार्यों पर नियंत्रण रखना। एस्ट्राडाइऑल महिलाओं का प्रमुख हार्मोन है। यह महिलाओं में गौण यौन लक्षणों के लिए उत्तरदायी है तथा मासिक धर्म, रजोधर्म के नियंत्रण में भागीदार होता है। गैस्ट्राजन, प्रोजेस्ट्रॉन, कार्पस ल्यूटियम निषेचित अंडे की स्थापना के लिए गर्भाशय को उपयुक्त बनाता है या गर्भावस्था का विकास व देखरेख पर नियंत्रण रखता है। बी एड्रिनल कॉर्टेक्स हार्मोन्स या कार्टिकॉइड, कार्टिसोन, कार्टिकोस्टेरॉन, एल्डोस्टेरॉन इत्यादि। एड्रिनल कॉर्टेक्स वसा, प्रोटीन तथा कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म, उपापचय को नियंत्रित करता है तथा शरीर में पानी व खनिज लवण की मात्रा नियंत्रित करता है। दूसरा, peptide hormone. A insulin, pancreas glucose के उपापचय को नियंत्रित रखता है तथा खून में ग्लूकोज स्तर को संतुलित रखता है। बी ऑक्सीटोसिन, पश्च पीयूष ग्रंथि बच्चे के जन्म के बाद गर्भाशय के संकुचन पर नियंत्रण रखता है तथा दुग्ध ग्रंथि से दूध स्रावित करता है। सी वैसोप्रेसिन, पश्च पीयूष ग्रंथि किडनी में पानी के पुनः अवशोषण को नियंत्रित करता है। डी एंजियोटेंसिन दो। इंसान जिसका रक्त दाब उच्च होता है, उनकी ब्लड प्लाज्मा में शक्तिशाली वाहिका संकीर्णन रक्त वाहिकाओं में संकीर्णन करती है। तीसरा, एमीन हार्मोन्स। ए एड्रेनेलिन या एपिनेफ्रिन। एड्रिनल मेड्यूला। ये एक एमीन यौगिक है तथा ये पहला हार्मोन है जो पृथक किया जा सकता है। जानवर तथा मनुष्य को तात्कालिक अवस्था के लिए विभिन्न तरीके से तैयार करता है, जैसे प्लस की गति बढ़ाना, रक्त दाब आदि। यकृत ग्लाइकोजन के रक्त ग्लूकोज तथा वसा को आपातकालीन स्थिति में वसा अम्लों में टूटने को त्वरित उत्तेजित करता है। इस गुण के कारण एड्रीनेलिन औषध में प्रयोग किए जाने वाला महत्वपूर्ण ड्रग है। बी थायरॉक्सिन, थायराइड ग्रंथि, कार्बोहाइड्रेट, लिपिड तथा प्रोटीन के उपापचय को नियंत्रित करता है।